तो स्वावध है आपका मेरे दोस्तों यूटूब चैनल पर यह जो संस है जल्दी बच्चों के ना माइंड में नहीं बैठ यह समझ में नहीं आते जल्दी तो हम आपके लिए जो है फोड़ा इजी करके लिए क्या है कि ट्राइंगल आई यह बोड़ की तरफ चलते हैं कि द ट्राइंगल इसे हिंदी में इसे हिंदी में क्यों कहते हैं अच्छाइब ट्राइंगल का मतलब खाली ऐसे एसे एसे ट्राइंगल होना चाहिए उल्टा-सीदा जैसे जासे बना morales बिलिवने होना चाहिए उसे एंno इंष्टवास समझ करें ताकी इन्हें हमें समझ में आप आ Means जैसे Relay केasta से इंग्लिश이면 दोब इसे हम बोलते हैं लंबाई इस रेखा को लंबाई बोलते हैं यह वाली जो रेखा होती है इसे बोलते हैं आधहार क्या बोलते हैं आधहार ठीक है और इसे हम इंग्लिश में बेस भी कहते हैं इसे इंग्लिश में हम बेस भी कहते हैं इसे हम Length बोलते हैं तो है कि लेंद बेस और इसे हम बोलते हैं विकरण कि विकरण का मतलब होता है करण करण का मतलब होता है वो रहा जो इसके सामने से जा रही हो उसे ही करन कहते हैं भूस से बच्चों का सवाल ऐसा होगा सर जी अगर यह वाली ऐसे बॉक्स को हम ऐसे कर दें जैसे मानलो यह रखावाई मैंने इसे ऐसे कर दिया इसे ऐसे कर दिया इसे ऐसे कर दिया तो सर जी अब क्या होगा अगर मानलो आपने इसे nå कि ऐसे कर दिया तो तो सर जी अब कोन सा करण हो गया तो को सा आधार हो गया कोने सा भी करण हो गया बिलकुल भी टेंशन नहीं लेनी है जो एक नब्गें डिगीरी का देह लेना ठीट जो बनता है इसके सामने वाली रेखा जो होती है वही करण होती है बस ठीक है और यह वाले में इसमें क्या होता है इसमें आप अपने अपने हिसाब से मदब देख सकते हैं एक लाइन यहां की चलो ठीक है अब इसे लंबाई के दो इसे ऐसे करके तो इसे तुम लंबाई भी मान सकते हो और इसे आधार मान लो ठीक है तो यह अपने हिसाप से देखना पड़ेगा कि यह ट्राइंगल कैसा है ठीक है आगे बढ़ते हैं कि आई थिंग यू अंडर्स्टेंड ट्राइंगल सम्स हमने अभी दो तिंग चीज़े सीखी सबसे पहले लेंद यानि लंबाई ठीक है आधार यानि चोड़ाई के रेन और इसे विकान को होते हैं इसके फॉर्मुले होते हैं कए तरीके से एक पाइथा गोरस का फॉर्मूला होता है इसमें पाइथा गोरस का फॉर्मूला होता है वो भी इसमें अपलाई होकर इसकी जो Its p.3 कि पੌ tünde निकलता है ओ Küसा हो चोड़ा से चालो अगर रेडि के अंदरू we are due to love by हि है जमा चौड़ाई कि धिए यहां कर clerच है अब इसे करने क्या है इसे हमें अपना करना अब देंगो देखें क्या स्केल आपको नहीं आता चलाना इंचिटेव नहीं आता तो सेंटीमीटर फुट मीटर ये सब चीज़ आपको आनी चाहिए तो जैसे माली जी आठ है अब यह दोनों नहीं पता यह नहीं पता जो चीज़ नहीं पता नहीं नहीं लिखो तो लंबाई की जिगा लिखो तीन जमा आधार कितना है चार अंडर रूट कर दो फिर करण लिखो ठीक है और करण लिखने के बाद में फिर इन्हें आपसल क्या गरो जोड़ो ठीक है इसमें एक चीज जोड़ थी इसमें इसमेर लगडा तो एक लिखने के लने की और इसと्यों personnes नहीं आ था तो विदि आ करण का स ಅगर एक दो पे 2.शvel दो है थीन पे स्कुर चार पे स्कुर पांच पे स्कुर इस Roger कि से आप 10 तरीके ये स्क्वायर बना सकते हो तो एक जो एक बार गुणा करो तो क्या आएगा एक दो का दो बार भणद करो के क्या है चार तीन तुन नो चार चौक तीन तो इस पर बाएगा वहां पांच लग जाएगा अब चार पर दो है तो चार चोग वेरी गुड वेरी गुड सही बता है 16 फिर करण लिख लो क्योंकि अभी भी हमें नहीं पता करण इसके बाद में 16 और 9 25 अब 25 का स्क्वार रूट निकालो कि क्या आएगा करण की जगा पर अब देखिए पचम क्या आगया 25 यानि 5 को भी दो लगा था ना तो जो ये 25 था तो इसका जो अंडर रूट कटेगा तो यहां आ जाएगा 5 अंडर रूट कटेगा 5 आ जाएगा ठीक है और 5 इस तरी किसे आएगा यहां देखिए अब यहां करण का करण रहेगा बता यह करण आगया 5 एक तरीका तो यह है अब यह जो लाइन है वह आप यहां लिख दो इसे रफ कर लेते हैं अब अगला तरीका देखते हैं कि इस सवाल को हम और तरीके से कैसे कर सकते हैं यहां पर लिखावा है त्रीबूज इसे त्रीबूज लिख लेते हैं पहले है कि तीराइंगल है इसके बाद में यह रही लंबाई यह रहा आधार यह रहा करण यह रहा विकान इसे विकान भी बहुत है तो लंबाई कितनी पीन ठीक है और देखो इसे लाइन को यहां से यहां तक इन्होंने नाम देगी अब इसे शाहूं तो ऐसे भी लिख सकता हूं A B बरावर 3 समझे बाया A B बरावर कितना है 3 यानि A B वाली लाइन जो है वो बरावर 3 यह एक मैप है समझे लो जैसे मैप होता ना मैप के दिए तुम पोच्छते हो एड्रेस से तो एड्रेस समझे लो अच्छा B से C तक कितना है 4 तो तुम लिख सकते हो B C B C बरावर 4 अब यह पूछेगा कोश्चन देओ किस तरीके से बनता है C और A आपको बताना है C और A C लिखो और A लिखो बरावर कोश्चन का आंसर बताइए C और A क्या है बस यह जो है यह इसका महीन है तीक है बस इसी तरीके से होता है A C भी कर दो कोई जिक्कत नहीं है लाल बटा कक्का यह एक फॉर्मूला है सम्झाते हैं लाल लाल बटा क क क क क क क क यह साइं ठीटा कोश्च्टा टैंक तीटा वम हूं जिक्षोट Pelosi Mi नहीं हां कॉषक और एक चीज हो रहे है वह बिबाद बताइंक तो यह सम्झाता है से वह बटा आता है डिवल्पाय का मतलब लंबाट है क्या लिखो कि क्या दिखो क्या च्रान साइन टीटा हुग तो 10 तीटा आएगा यह ऐा लबाई बटा यह लमबाई बटा अधार लमबाई बटा आधार भी बटा आधार जातिक बसापको इसे तरीके से ढूं से इसी फोर्मुलों से इन्हें पुल्ट है त्रीटे चाहिए अश्रुच साल 2079 प्लीटा को से कि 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 को सेक अब जो को सेक का क्या होगा यह वाला ही उल्टा कर दो यह वाला उल्टा पलट दो आधार और लंबाई ठीक है फिर को सेक के बाद क्या आगा पर दो और आधार नीचे कर दो सबसे उपर वाला क्या लिखा को ना करण लंबाई कर दो कर दो तो इस तरीके यह से हमारे च्छे बन गए में जो होते हैं वो सिर्फ तीन होते हैं बाकी को हमें पलटना पड़ता है यह लेटा यह लेटें लिख लेते हैं साइन का फोर्मूला कितना है लंबाई कर्ण कितना है लंबाई करण कितना है तीन और जार यह रहा है हम हमें करना होता है इसे इसे हाफ करना होता है एक फॉर्मूला और लगता है कि उन दोनों को जोड़ो और उसे डिवाइड करतो दो से जब वो दो से डिवाइड हो जाएगा तो यह पूरा तुम्हारा कैल्कुलेशन तुम्हारी पूरी सही वैठे की एक दमातर तो इस तरीके से भी तुम कर सकत तुम्हार कर दो या तुम यह लिखा लो कि कोस्त जो लिखावा है कि अधार कितना है प्रण हमने निकाला था कितना आया था करना पांच आया था था थी कैंट अम पांच लिख लेते हैं पहले वेरी गुड चलो अब आधार अभी एक मिनिट रूप हो जाना सबर करो कोस ल पीजो और फिल्देको आधार कितना है अधार यह राधार च लृत चार और करन कितना है आच एसे लिख लात ढमध कितनी है की विएड़ों अब एसे को सेख कर लो कोस में क्या है आधार आधार कित जहां आठार चार लंबाई कितनी हैं तीन सैक में अरे बढ़िया वताओ वही शैक में कर्ण कितना है पांच फिर आधार कितना है चार और कोट में 5 कर्ण पांच और फिर लंबाई तीन ठीक है इस तरीके से हम इन सवालों का हल कर कि और यह ट्राइंगल कितना भी कैसा हो 180 डिग rat होता है एक बार समझाता हूं इस से थोड़ा प्लाइड के सम जाता हूं ताकि समझ में आए आखर कोई भी चतुरभूज है जी plus 360 का होता है कि अगर कोई कोई भी ट्राइंगल है तीन साथ लिग देता हुए अबर अगर कोई भी ट्राइंगल है वह एक सो असी डिगरी का होता है अगर कोई भी स्थीदी स्ट्रेट लाइन हो लाइन हो एक सो असी डिगरी की होती है अगर कोई भी राउंड फिगर गोला हो 360 डिगरी का होता है और अगर हमें इसे हल करना है और हमें अंदर का कुछ दे रखा हो जैसे मालो यहां दे रखा है हमें यहां दे रखा हमें 60 अंदर अंदर दे रखा है अंदर अंदर इसे समझना बहुत जरूरी है माल लो या साड़ दे रखा है अब हमें देखना है कि 90 पूर्ण सावाला बनना है यह जो चौरस वाला होता है यह जो बिल्कुल ट्राइंगल बनता है ऐसे करके गुरिया डाइब में तो वो 90 डिग्री होता है सामने वाला कर्ण होगा इसके फॉर्मूले और भी है वह मैं अगली वीडियो बताऊँगा क्योंकि आप पहले बेसिक समझ दो अगर बेसिक कॉंसेट्ट रखते हैं समझ में आ गया उसके बाद में आगी की वीडियो जो मैं चीए ना बहुत बहतरी में करके समझाँगा आप पेपर में एक दिम्टम आगे लिख्या होगो चलो आगे बढ़ते हैं अब यह साठ है और हमें क्या कंप्लीट करना था जी एक सब्सक्राइब करना था हमें एक सब्सक्राइब करने के लिए 60 कम करते हैं इसमें से झाल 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 झाल